हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अभी बाहर की जो सिचुएशन है ना, कहीं भी कुछ भी अवेलेबल नहीं है। सुपरमार्केट में, मॉल्स में, नॉर्मल शॉप में कहीं भी कुछ अवेलेबल नहीं है। लेकिन हम खाना तो नहीं छोड़ सकते और डेजर्ट तो चाहिए ही चाहिए खाने की बात। तो इसलिए आज मैं सोच रही हूँ घर में ही condensed milk बना लेती हूँ। इसे हम फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं और इसके सहायता से हम कोई भी डेजर्ट फटाफट बना सकते हैं, बाजार जाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो चलिए फटाफट बना लेते हैं condensed milk.
Condensed milk बनाने के लिए हमें 500 ml दूध की, 200 ग्राम चीनी की और एक pinch baking soda की ज़रूरत होगी। आप कोई भी दूध यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, फुल क्रीम मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। हमें ऐसी बड़ी वाली खुली हुई बर्तन की ज़रूरत होगी। इसमें मैं दूध को गर्म करने के लिए रख देती हूँ। उसी दूध में मैं 200 ग्राम चीनी को भी मिला दूँगी। इसको हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक कि ये 250 ml दूध में कन्वर्ट ना हो जाए। मैं इसे हाई फ्लेम में पका रही हूँ, इसलिए इसको चलाते हुए मुझे बॉईल करना है। आप चाहे तो इसे मीडियम फ्लेम में भी आराम से बॉईल करके हाफ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे दूध आधी हो चुकी है और मैंने ये इसे साइड से भी इसको निकाल के इसमें मिला रही हूँ। यहाँ पे हमें क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए सोडा को यूज़ करना है। यहाँ पे मैं 1 pinch सोडा को मिलाऊंगी और थोड़ी देर इसे हिलाती जाऊंगी। आप देख सकते हैं कैसे क्रीमी टेक्सचर इसमें आ गया है। देखिए ऑलमोस्ट बन के तैयार है।
लो फ्लेम में 5 मिनट और मुझे इसे पकाना है, लेकिन कंटिन्यूअसली इसे हिलाना पड़ेगा, इसे स्टीयर करते रहना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगी। मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब मैं इसे एक अलग सी बोल में निकाल लूँगी।
अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिए।
अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूंगी और ठंडा होने के बाद मैं इसका कंसिस्टेंसी और टेक्सचर आपको दिखाऊंगी। ये ठंडी हो चुकी है। अब मैं आपको इसकी टेक्सचर और कंसिस्टेंसी दोनों दिखा देती हूँ। देखिए, देखिए है ना बिल्कुल बाजार जैसी।
Thank you so much for watching my video till the end. एक बार फिर मिलेंगे नई रेसिपीज़ के साथ। Till then take care, bye bye.